ऑल वेदर रोड क्या बीजेपी ने बनवाई कि नहीं आपके यहाँ? नहीं, हम तो
आप आप चाहते हैं हरीश रावत मुख्यमंत्री बने?
तालिका होती है। जिसको हाईकमान बना दे हम तैयार हैं।
हरीश रावत बेहतर लाएँगे, चेहरा ऐलान कर देना चाहिए, फायदा होगा इसका।
बने
आप कितनी उम्मीद कर रहे हैं कांग्रेस को कितनी सीटें आएँगी? पुराने दोस्त बुलाते हैं, फोन वोन करते हैं, आज नहीं चाहेंगे महाराज जी वापस आ जाए। मतलब राजेंद्र भंडारी जुमला दे रहे थे, अगर नहीं हुआ तो?
वो पाँच साल वो पांच होगा ये राजेंद्र भंडारी कह रहा है।
नहीं नहीं, राजेंद्र भंडारी कह रहे हैं, लेकिन नहीं हुआ तो कि दो दर्जन विधायक हमारे संपर्क में, यह हकीकत है क्या?
संपर्क। यशपाल आर्य पे भी आप लोगों ने कहा था कि एनएच घोटाले में उनका हाथ है, अब क्या वो साफ हो गए हैं आपके यहाँ आके?
नमस्कार, आप देख रहे हैं दो का दम। जी हां, दो का दम। आज UTTARAKHAND की सियासत के ऐसे पहलवान से हम आपको मिलवाने वाले हैं जो कि खुद खिलाड़ी रहे और आज सियासत के खिलाड़ी बन चुके हैं। और सियासत के खिलाड़ी के इस दौर में आज UTTARAKHAND में वो बताएँगे कि किस खेल को वो जितवाने वाले हैं, यानी किस खिलाड़ी को वो जितवाने वाले हैं और चेहरा कौन है उनसे आपको रूबरू करवाएँगे। लेकिन दो के दम में मेरे साथ मेरे सहयोगी सुभाष गौड़ भी पूछेंगे सवाल। हमारे साथ जुड़े हैं पूर्व मंत्री और कांग्रेस के धुरंधर बद्रीनाथ से विधायक रहे राजेंद्र भंडारी साहब। भंडारी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद है।
आपने News World India के लिए वक्त निकाला, thank you so much. Bhandari ji, शुरुआत सवालों की करते हैं और सवाल सबसे पहले कांग्रेस के घर से। इस बार सरकार बना रहे कि नहीं?
सरकार तो जनता बना रही है, परिवर्तन का मन है जनता का, और निश्चित रूप से कांग्रेस की सरकार बनेगी। जो भाजपा की विफलता है, जो असफलता है, जो नाकामियां हैं, निश्चित रूप से सरकार बदलाव लाएगी और कांग्रेस भारी बहुमतों से सरकार बनाएगी।
कुछ आधार तो होगा, कुछ वजह।
नहीं, आधार है, आधार
कांग्रेस चुनाव जीत रही है, बीजेपी हार रही है,
देखिए, बीजेपी का जाना तय है। जिस तरह की महंगाई, जिस तरह की बेरोजगारी, जिस तरह का भ्रष्टाचार इन्होंने पांच वर्षों में UTTARAKHAND के अंदर किया है, और जो आकर के बार बार नारे दिए गए थे कि हम भ्रष्टाचार मिटाएंगे, हम महंगाई कम करेंगे, हम बेरोजगारी को समाप्त करेंगे, तमाम स्लोगन इन्होंने दिए थे, सारे असफल साबित हुए हैं। भाजपा बताए ना कौन सा नारा इनका सफल हुआ है? का
भाजपा तो कह रहे जीरो टॉलरेंस है हमारा।
हाँ, भाजपा जीरो टॉलरेंस है तो फिर लोकायुक्त क्यों नहीं लाई? पहले लोकायुक्त बनाती ना।
आप कौन सा लेकर आए?
नहीं, हम तो हमको तो भाजपा ने हम पे तो दाग लगा दिया कि हम भ्रष्टाचार पार्टी है। उन्होंने कहा हम ईमानदारी का हमारे पास सर्टिफिकेट है, तो लोकायुक्त क्यों नहीं लाए? खंडूड़ी जी लोकायुक्त लाए थे, उसको क्यों नहीं लाए वो?
आपके पास भी तो आपकी आपकी भी सरकार थी, आपकी सरकार में इसमें थे।
नहीं, आप उस सरकार का हिस्सा थे।
नहीं, हम सरकार का, मैं सरकार का हिस्सा था, ठीक है, वो मानता हूं, परंतु भाजपा ने बोला था ना कि सरकार बनते ही हम जो है एक साल के अंदर लोकायुक्त का गठन करेंगे, क्यों नहीं किया?
जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं तो जीरो टॉलरेंस में जब तक लोकायुक्त नहीं बनेगा तब तक कैसे आपको भ्रष्टाचार चलेगा?
आज आप लोकायुक्त की पैरवी कर रहे हैं, कल तक आप उस सरकार का हिस्सा हुआ करते थे, आपने कभी पैरवी की लोकायुक्त को लेकर?
नहीं नहीं नहीं, हम उस सरकार के हिस्से थे, खंडूड़ी जी ने तो बनाया ना, खंडूड़ी जी ने तो लोकायुक्त बनाया, पूरे देश में उसकी सराहना हुई।
हम्म।
भाजपा ने कहा कि खंडूड़ी जी से अच्छा लोकायुक्त किसी का नहीं है, हम सरकार में आएंगे तो खंडूड़ी जी के लोकायुक्त को फिर जारी करेंगे, क्यों नहीं बनाएगा?
अच्छा भंडारी जी, आपसे, अच्छा आपका कांग्रेस का सबसे बड़ा मुद्दा क्या है UTTARAKHAND में?
या भाजपा केवल बोलेगी क्या?
सबसे बड़ा मुद्दा
कांग्रेस का कांग्रेस का सब में बड़ा मुद्दा है कि बीजेपी ने जो लोगों को सपने दिखाए, जो लोगों को ठगा, लोगों की भावनाओं से खिलवाड़ किया, जिस तरह से पिछली बार परेड ग्राउंड के अंदर माननीय प्रधानमंत्री जी ने लोगों को सपने दिखाए डबल इंजन के, तो जो सपने उन्होंने दिखाए, जो अपने विजन डॉक्यूमेंट्स में उन्होंने शर्तें रखी कि UTTARAKHAND के लिए वो क्या करना चाहते हैं, पहले उस मैनिफेस्टो को बताए ना बिंदुवार कि उन्होंने कौन-कौन से पूरे किए, क्या रोजगार दिया, क्या महंगाई समाप्त हुई, क्या भ्रष्टाचार मिटा, देश में जो विकास की जो दर है वो बढ़ी है। आज तो मैं देखता हूं कि
लेकिन भाजपा ने कहा कि हम रोडें अच्छी करेंगे, ऑल वेदर रोड लाए, उन्होंने कहा हम ट्रेन पहाड़ तक पहुंचाएंगे, आपके कर्णप्रयाग तक ट्रेन पहुंचाने की वो तैयारी कर रहे हैं।
जिसके पैरोकारी आपने भी की,
भाजपा ट्रेन की बात कहां करती है, ये तो कांग्रेस का करा हुआ यूपीए सरकार का है। बजट अलॉटमेंट यूपीए सरकार ने किया, सारे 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 जो है इसके सर्वे कांग्रेस सरकार ने किया, शिलान्यास जो है सो, सोनिया जी का करा, उनका करा हुआ
क्यों? सतपाल महाराज जी का सपना था,
सपना तो सतपाल
है।
सतपाल महाराज जी का सपना नहीं था ये?
महाराज का था,
नहीं, सतपाल महाराज जी का सपना था, वो पार्लियामेंट के अंदर थे उस समय, परंतु यूपीए की गवर्नमेंट थी ना।
हम्म।
सतपाल महाराज, सतपाल नहीं, सतपाल महाराज जी का सपना रहा होगा ये तो मैं नहीं जान सकता, परंतु ये यूपीए सरकार का सपना जरूर था।
नहीं, सब सतपाल महाराज जी का सपना था कि नहीं? क्यों आप क्रेडिट सतपाल महाराज जी को नहीं देंगे?
नहीं नहीं नहीं, हम सतपाल महाराज को कैसे दे सकते हैं? यूपीए, यूपीए की गवर्नमेंट थी, वन मैन शो तो हो नहीं सकता ना, एक व्यक्ति अपने आप में कुछ नहीं होता है। यूपीए की गवर्नमेंट थी, यूपीए की गवर्नमेंट का कमिटमेंट था कि हम पहाड़ों पर रेट चढ़ाएंगे, और यूपीए की गवर्नमेंट ने जो आज कर्णप्रयाग तक रेल लाने जा रही है ये यूपीए सरकार की उपलब्धि है। तो बीजेपी काय के जो है ढोल पिटवा रही है, काय पे कह रही है कि मैंने क्या काम किया बीजेपी ने, बताए ना।
महाराज जी कह रहे थे कि महाराज जी उनका सपना साकार हुआ, आप कह रहे हैं उनका सपना।
अब महाराज जी कह रहे हैं, महाराज, महाराज जी की व्यक्तिगत बात हो सकती है, परंतु इसका सारा श्रेय कांग्रेस सरकार
शिलान्यास में उन्होंने यही कहा।
आप नहीं मानते वो रेल पुरुष है?
को है। नहीं नहीं, अब कोई रेल पुरुष है, कोई विकास पुरुष है, कोई सड़क पुत्र है, ये तो पर्सनल अपने आप में कोई भी आप अपना
आप क्या मानते हो उन्हें?
नहीं, वो एक नेता है, एक धार्मिक व्यक्ति हैं, एक बीजेपी के एक नेता है, ये जरूर है।
आपके राजनीतिक गुरु नहीं?
नहीं नहीं, देखिए गुरु तो हम कैसे बोल दें गुरु, परंतु ऐसा है कि हम उनके हैं और उन वो कांग्रेस में रहे तो हम उनके साथ रहे, वो बीजेपी में चले गए तो हम तो उनके साथ नहीं गए ना।
अब नहीं है।
तो आपके गुरु कौन है?
नहीं नहीं, तो उन्होंने बोला था कि आप हमारे साथ चलिए, हम तो गए नहीं ना।
हम तो गए नहीं ना, उन्होंने हमसे पूछ के कहा कि हमको बीजेपी में जा रहे हैं तो आप भी चलिए। वो उनका वो उनका व्यक्तिगत निर्णय था, तो व्यक्तिगत निर्णय था तो हम किसी के व्यक्तिगत निर्णय में हम कैसे बोल दें कि हम आ जाए।
अभी भी बुलाते हैं महाराज जी, अभी भी बुलाते हैं क्या आपको?
नहीं, अब मिलते हैं तो बैठते हैं, उठते हैं, जो सामाजिक, जो
नहीं बुलाते हैं, बीजेपी में
कभी कहा
सामाजिक
आ जाओ।
बीजेपी में आ जाओ, हमारे साथ आ जाओ।
नहीं नहीं, उन्होंने कभी हमसे अप्रोच नहीं किया कि आप बीजेपी में आ जाइए, ना हमने उनसे कभी कहा आप कांग्रेस में आ जाइए। पर सार्वजनिक जीवन में अगर कभी मिलते उठते बैठते हैं तो जो आदर है, जो भाव है, वो तो हमेशा बना रहेगा।
चलिए मैं आगे बढ़ता हूं। बात सड़कों की थी, आप खुद बद्रीनाथ से और आपका दिली लगाव भी रहा और आपकी विधानसभा क्षेत्र भी रहा और पूरे दमखम के साथ कांग्रेस के भीतर एक चेहरा देखा जाता है तो राजेंद्र भंडारी को देखा जाता है। ऑल वेदर रोड क्या बीजेपी ने बनवाई कि नहीं आपके यहाँ?
ऑल वेदर रोड का सारा जो सर्वे है वो कांग्रेस का करा हुआ है। ऑल वेदर रोड हमने तो ऑल वेदर रोड तो नहीं, पर चार धाम विकास योजना हमने बनवाई थी। ऑल वेदर का मतलब होता है जो सारे वेदर में, सीजन में कभी टूटे नहीं, उसको ऑल वेदर रोड कहा जाता है।
हम्म,
तो जो आज रोड बननी, क्या वो गर्मी में, बरसात में, बर्फ में, लैंडस्लाइड में क्या रहेगी क्या? ऑल वेदर का कंसेप्ट क्या है, उसकी भाषा क्या है? ये बीजेपी क्या बरगलाना चाहती है लोगों को? ऑल वेदर का मतलब क्या होता है?
बद्रीनाथ में नहीं बनी ऑल वेदर रोड?
नहीं नहीं, ऑल वेदर का मतलब क्या हुआ? पहले आप लोगों को, जनता को यह समझाइए कि ऑल वेदर का ऑल वेदर का कंसेप्ट है कि किसी भी वेदर में रोड कभी खराब नहीं होगी। तो क्या जब यहां से बद्रीनाथ जा रही है तो हर सीजन में क्या ठीक रह रही रोड? ये चार धाम विकास योजना है जो कांग्रेस का करावा है, ये कांग्रेस की स्वीकृत करी हुई रोड है।
रोड बनने के बाद कुछ फ़ायदा हुआ?
ये बॉर्डर के हिसाब से ये रोड बनी थी, चाहे माना भेली है, चाहे नीति भेली है, चाहे केदार की भेली है, ये सुरक्षा की दृष्टि से ये सड़कों को कांग्रेस ने एक्सेप्ट किया था, स्वीकृत किया था। अब बोर्ड बीजेपी जरूर लगा रही है, बीजेपी को बड़ा शौक है कांग्रेस के किए हुए कामों पर अपनी बोर्ड उतारने का। काम तो वो करती नहीं धरातल पे, पर अपने
नहीं, सुभाष पूछ रहा है।
अच्छा अच्छा सर, एक एक चीज, आप पहले भी वहां से देहरादून आते होंगे, आज भी आते हैं।
अपने बोर्ड जरूर चपकाती है।
आपकी सरकार में आप जल्दी पहुंचते थे या बीजेपी की सरकार में जल्दी पहुंच रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस ने मेडिकल कॉलेज बनाए, एम्स बनाए,
नहीं, मैं ऑल वेदर रोड की बात
नहीं नहीं,
परमाणु संपन्न देश
कर रहा हूँ,
ऑल ऑल वेदर रोड कह रहे
बनाया,
ऑल वेदर रोड की बात कर रहे हैं,
हैं ना आप। आप
महाशक्ति बनाया।
ऑल
जल्दी पहुंचते थे
बीजे
वेदर की रोड की
आप,
बीजेपी ने क्या क्या मुझे बताया नहीं।
बात कर रहे हैं।
मैं भाई देखो, आज सड़कें सुलभ हो रही है, पूरे हिंदुस्तान की हो रही, कोई आज नई बात है क्या?
आप पहले जल्द हम्म,
नहीं, आप पहुंचते हैं नहीं पहुंचते हैं जल्दी देहरादून?
नहीं, बिल्कुल पहुंचते, नहीं पहुंचने की हम कैसे बोल, नहीं उसको हम ऑल वेदर नहीं कह सकते।
तो ऑल वेदर रोड बनी है मतलब।
चार धाम विकास योजना है वो, ऑल वेदर तो हम उसको बोल ही नहीं सकते हैं, और ना उसकी ऑल वेदर की कोई परिभाषा है।
जब आप मंत्री थे बद्रीनाथ और देहरादून की दूरी में, जब आप मंत्री थे तब आप बद्रीनाथ से देहरादून देर से पहुंचते थे, जल्दी से? आज पहुंचते हैं।
देखिए, ये तो सड़कें बना रहे हैं, हमने तो हवाई जहाज चलवाए हैं कांग्रेस ने, हमने तो परमाणु बम बनवाए हैं, हमने तो पोखरण परीक्षण किए हैं।
हम्म
देश तो महाशक्ति बना है, चाइना और पाकिस्तान को नाकों तले चने तबवाए हैं भारत ने, वो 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 महाशक्ति बनाया है कांग्रेस ने।
सर अभी UTTARAKHAND की बात कर रहे हैं हम।
बीजेपी बताए ना, आज हमको नेपाल धमका रहा है, आज हमको पाकिस्तान धमका रहा है, आज बर्मा धमका रहा है, ये रह गए हम लोग।
हम्म
अरे हमारा मुकाबला अमेरिका से, चाइना से है, ये हमको, ये इनसे हमारी कंपैरिजन होगी पाकिस्तान से, पाकिस्तान से इंडिया की कंपैरिजन होगी क्या?
हम्म हम्म।
और ये आज हमको धमका, नेपाल धमका रहा है हमको, तो बताइए ये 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 है हमारा कॉन्सेप्ट। ये महाशक्ति ऐसे में के लिए हम, हमारी महाशक्ति हो कि हमारा मुकाबला चाइना से होना चाहिए। हमारा सीधे मुकाबला हर दृष्टि में, डेवलपमेंट में, पॉलिटि पॉलिटिशियन में और सामाजिक स्तर पे हमारा सीधे मुकाबला अमेरिका से होना चाहिए। हम यहाँ नेपाल से कंपैरिजन के लिए नहीं बने हुए हैं।
UTTARAKHAND के परिप्रेक्ष्य में एक सवाल खूब गूंज रहा है राजनीतिक गलियारों में, क्योंकि आप कांग्रेस के बड़े चेहरे हैं, पूर्व मंत्री भी हैं। आपसे पब्लिक पूछती है कि आपका चेहरा कौन है UTTARAKHAND में? पब्लिक पूछती है।
देखिए, हम कांग्रेस के लोग हैं। कांग्रेस में एक रीति बनती है, नीति बनती है। कांग्रेस हाई कमान और कांग्रेस के चुने हुए विधायक आपस में तय करते हैं कि हमारा लीडर कौन बनेगा।
विजय बहुगुणा को चुना था क्या आपने?
नहीं, नहीं चुना था।
फिर
वो जब विधायक बने उसके बाद चुना।
नहीं तो विधायकों ने चुना था क्या विजय बहुगुणा को?
पहले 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 प, नहीं, पहले लीडर नहीं बनाए गए, पहले लीडर को प, बिल्कुल नहीं नहीं बिल्कुल बिल, नहीं नहीं बिल्कुल विधायकों ने नारायण दत्त तिवारी को भी चुना, विधायक ने विजय बहुगुणा को भी चुना, विधायकों ने हरीश रावत जी को भी चुना।
नहीं, विधायकों विधायकों ने क्या विजय बहुगुणा को चुना था या विधायकों ने नारायण दत्त तिवारी जी को चुना था? हम्म।
ये परिपाटी कांग्रेस के अंदर है। विधायक जीत के जाएंगे, उनका सीएलपी का लीडर कौन बनेगा ये चुने हुए विधायक तय करेंगे और उसमें सर्वसम्मति बनती है।
नहीं तो आप तो खुद विधायक भी रहे हैं, आपको मालूम है आदेश तो ऊपर से ही आता है।
नहीं, हाईकमान की भी सहमति होती है उसमें, परंतु सब में बड़ी बात है कि जो सीएलपी के लोग हैं, जो चुने हुए असेंबली के लोग हैं, एमएलए हैं, उनकी भी उसमें सहमति होती है, लिख के दिया जाता है बाकायदा एक लाइन का रिटर्न प्रस्ताव जाता है हाईकमान को कि हम इसके लिए अपना सीएलपी का लीडर मानने के लिए सहमति जारी करते हैं। ये परिपाटी है।
आप हिचकिचा क्यों रहे हैं नाम लेने में?
नहीं नहीं नहीं, इसका इसके चाहने का तो कोई मतलब ही नहीं।
नाम लेने में।
हमने बोला ना, हम कांग्रेस के नहीं नहीं, हम कांग्रेस के लोग हैं, हम व्यक्तिवादी राजनीति नहीं करते हैं।
तो लीजिए नाम, आप मुझे चेहरे ही बता दीजिए कौन कौन है।
हम पार्टी में विश्वास करते हैं। पार्टी का जो सर्व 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 सर्वहिताय जो निर्णय होता है, सबको मिलके जो निर्णय होता है, हाईकमान का, स्टेट का, एमएलए का जो मिलके जो निर्णय होता है, उसमें सबकी स्वीकार्यता होती
आप
नहीं, हम तो
है।
आप चाहते हैं हरीश रावत मुख्यमंत्री बने?
जिसको हाईकमान बना दे हम तैयार हैं। जिसको नहीं नहीं
आप चाहते हैं,
आप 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 इंडिविजुअल चाहते हैं?
मे, मेरे मेरे चाहने से नहीं होने वाला। मैं व्यक्तिगत मेरी अपनी क्या राय है उससे हाईकमान का निर्णय नहीं माना जाएगा। हाईकमान, एमएलए और पार्टी मिलकर जो निर्णय करेगी उसमें
आप कह रहे हैं आपके आपके नहीं
आप आपने
मेरी भी निर्णय है।
नहीं आप कह रहे हैं
कहा कि विधायक बता चुन के बताते हैं कि कौन हमारा नेता होगा। अब आप कह रहे हैं कि हाईकमान बताएगा।
हर व्यक्ति का पसंदीदा नेता होता है, हर हा, नहीं, हर व्यक्ति का पसंदीदा नेता होता है।
आपका कौन है?
आपका पसंदीदा कौन है?
वो अलग पॉलिटिक्स से अलग की बात है, पर पार्टी का जो निर्णय है, पार्टी के निर्णय से मेरा निर्णय नहीं माना जाएगा।
आप कह रहे हैं विधायक, आप कह रहे हैं विधायक चुनकर जो है मुख्यमंत्री का चेहरा देंगे। मैंने तो उस दौर को भी देखा है, राजेंद्र भंडारी ने खुद मुख्यमंत्री चुना था। क्या मैं गलत हूं?
नहीं नहीं, मैं इंडिपेंडेंट था उस समय, मुझे निर्णय करने का पूरा हक था।
जी
मैं किसी को पूछने के लिए हकदार नहीं था।
जी
मैं इंडिपेंडेंट था, मैं अपने आप में सर्वोपरि था और मैं किसी को भी निर्णय ले सकता था।
हम्म
मैं आज पार्टी, मैं आज नहीं, मैं मैं आज पार्टी, मैं मैं पार्टी से बंधा हुआ आदमी, मेरी एक सीमाएं हैं और पार्टी में अनुशासन बड़ी चीज होती है।
हाँ, तो आज आज राजेंद्र भंडारी इतना बदल गए। आज आज पंद्रह सालों में राजेंद्र भंडारी इतना बदल गए।
पार्टी लाइन से बाहर नहीं जा सकते हैं। आज पार्टी का जो निर्णय होगा, पार्टी का निर्णय भी एमएलए की राय पे ही निर्णय करता है हाईकमान। हाईकमान थोपता नहीं है।
हरीश रावत बेहतर लाएंगे?
मैंने बोला ना, मेरी व्यक्तिगत राय हो सकती है, मेरी व्यक्तिगत राय हो सकती है या नहीं हो सकती, उसके महत्व नहीं है, परंतु सबकी क्या राय बनेगी, जिस पे सबकी राय बनेगी वही पार्टी का लीडर बनेगा।
चेहरा ऐलान कर देना चाहिए, चेहरा ऐलान कर देना चाहिए, फायदा होगा इसका।
अब ये तो पार्टी को निर्णय करना है।
आपको क्या लगता है?
ने, मैंने बोला ना, यहाँ व्यक्तिगत राय की महत्व नहीं होते, महत्व नहीं होता है। पार्टी में आप पार्टी लाइन से बाहर नहीं जा सकते हैं।
अच्छा, हरीश रावत या फिर प्रीतम सिंह, कौन अच्छा नेता है इन दोनों में से?
जिसको, जिसको सब लोग मिलके कहें, जिसको हाईकमान।
लेकिन हरीश रावत तो कह रहे हैं कि दलित चेहरे को मुख्यमंत्री बनाए तो ज्यादा बेहतर होगा, वो सपना है उनका।
मैंने बोला ना, हर हर व्यक्ति को अपनी बात रखने का अधिकार है।
हो सकता है कि ऐसा?
रावत जी ने भी अपनी राय रखी, कोई दूसरा भी अपनी राय रखेगा। और कांग्रेस में खुला लोकतंत्र है जहां आदमी अपनी राय रखता है। अब बनेगा क्या, ये तो सर्वसम्मति से बनेगा। एक व्यक्ति की राय से कभी कोई निर्णय नहीं होते हैं। पार्टी में
मेरे सहयोगी सुभाष कह रहे थे, कह रहे दलित चेहरे का बोला हरीश रावत जी ने, लेकिन आपके यहाँ कौन से दलित चेहरे हैं बड़े?
ना, दलित चेहरे बहुत हैं हमारे पास।
हम्म
हमारे पास आर्य जी है, हमारे पास टमटा जी है, हमारे पास, हमारे पास डॉक्टर जीतराम जी है, हमारे पास कई दलित चेहरे हमारे पास।
हम्म हम्म तो फिर वो किसके लिए बात कर रहे थे हरीश रावत जी?
नहीं, उन्होंने दलित चेहरा बोला है तो नाम थोड़ी ब...
तो क्या यशपाल आर्य जी का बोला?
यशपाल आर्य हो सकते हैं
नहीं, अब क्या जाने, वो उनके मन की बात है, उनके मन से तो वही जवाब दे सकते हैं कि उन्होंने किसके लिए बोला है।
हम्म
ये तो वही जवाब दे सकते हैं, उनके मन की बात को मैं कैसे बोल दूं उन्होंने किस चेहरे के लिए बोला है। परंतु उन्होंने अगर कोई चीज बोली है तो कुछ सोच तोल के बोली होगी।
हम आपकी विधानसभा सीट पर भी आएंगे, लेकिन उससे पहले एक और सवाल आप इसी से जुड़ा हुआ, क्योंकि UTTARAKHAND के परिप्रेक्ष्य में कांग्रेस की उम्मीदों का आप जिक्र कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि तमाम मुद्दे ऐसे हैं जिसके आधार पर जनता आपको चुनेगी, और खास तौर पर आ, पहाड़ी इलाकों में, क्योंकि आप पर्वतीय इलाकों की राजनीति करते हैं। इस हालात में आप कितनी उम्मीद कर रहे हैं, कांग्रेस को कितनी सीटें आएंगी मौजूदा वक्त में?
देखिए, आज भी हमारी रैली थी, आदरणीय हमारे राष्ट्रीय पूर्व अध्यक्ष जी आए हुए थे। जिस तरह का जन सैलाब आज सड़कों पे था, मैं कहता हूं कि ये पूरा परिवर्तन की ओर इशारा करता है।
नहीं, सीट बताइए, क्योंकि बीजेपी कह रही है आपकी बार साठ पार, आपके कितने पार?
नहीं नहीं, ये ये परिवर्तन की वो परिवर्तन के देखो, बीजेपी ने तो बंगाल में भी बोला था 200 के पार, वो तो आंकड़े देने में माहिर है, वो तो लोगों को बैरगलाने में माहिर है, उनको तो नारा देना है ना, उसने धरातल पे तो कभी उतरना नहीं है।
आपके कितने पार?
इतने बड़े बड़े राष्ट्रीय नेता झूठ बोलते हैं तो इससे तो कुछ होने वाला नहीं ना।
2022 में कांग्रेस कितने हैं?
हम कह रहे हैं कि हम 40 के पार होंगे, ये बिल्कुल तय है। आज आप लिख लीजिएगा, कांग्रेस 40 के पार जाएगी, 50 पे भी जा सकती है, 45 पे भी जा सकती है, 41 पे भी जा सकती है, परंतु 40 प्लस कांग्रेस होगी।
वो साठ का, वो साठ का नारा दे रहे हैं, साठ पार का, आप चालीस पार का।
वो तो उनको, उनको तो 70 पार बोलना चाहिए था, वो तो गलती से 60 बोल गए हैं, उनको
चालीस पे अटक गए।
हम्म
तो 70 के पार बोलना चाहिए था। देखो, बोलना ही तो है, करना तो कुछ है नहीं। रोजगार ले लो, देना नहीं है, महंगाई खत्म करो, महंगाई खत्म करनी नहीं है, भ्रष्टाचार खत्म करो, भ्रष्टाचार खत्म करनी नहीं, लोकायुक्त बनाना नहीं, बोलना ही तो है, केवल नारा देना है।
हम्म
धरातल पे करो भाई।
देश की क्या अर्थव्यवस्था हो गई है, हम लोग रसातल में चले गए हैं। आज दाने दाने के लिए हम कोरोना की वजह से जो है हमारी अर्थव्यवस्था डाबाडोल हो गई है, परिवारों का चलना मुश्किल हो गया है, हमारे अर्थव्यवस्था खत्म हो गई, रोजगार छिन गए हैं, पलायन इस तरह से हो गया है कि एक एक घर में हमारा पारिवारिक स्थिति डामाडोल बन गई है। कौन जिम्मेदार है इसके लिए?
नहीं, पलायन की आप
अच्छा सर, आपने कहा था कि हम गैरसैंण को राजधानी बनाएंगे 2012 में, लेकिन 17 आते आते राजधानी नहीं बन पाई।
हम गैरसैंण को अब भी राजधानी बनाएंगे। ये कांग्रेस,
नहीं, ये
तब क्यों नहीं बनाया?
कांग्रेस, कांग्रेस तब इसलिए नहीं बनाई, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था। जब तक हम बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध नहीं करेंगे, जब तक हम सारी चीजें नहीं बनाएंगे, बिजली, पानी, सड़कें, होटल्स वगैरह जो भी बनता है, जो भी बुनियादी ढांचे बनते हैं, तब तक आप राजधानी कैसे बसाएंगे?
आप दस साल में नहीं बना पाए।
नहीं, नहीं बन पाया। गरीब राष्ट्र, गरीब प्रदेश है, जब तक हमको सेंट्रल की एड नहीं मिलती है।
नहीं, गरीब आप भंडारी जी, भंडारी जी इकलौते ऐसे विधायक थे जो खुद सत्ता में रहते हुए पैरोकारी करते रहे कि गैरसैंण को राजधानी बनाइए।
आप 10 साल में नहीं बना पाए।
नहीं, मेरे पैर, मैं, मैं पैर, मैं पैरोकारी आज भी कर रहा हूं, पर स्पेशल फंडिंग तो हो, सेंट्रल गवर्नमेंट पहले इनिशिएटिव तो ले, पहला पैसा तो दे।
आपने कहा ना, आपने खुद पैरोकारी की,
जो हमारा इतना बड़ा स्टेट वहां पर बसना है, उसके लिए पैसा कहां से आएगा? स्टेट के पास तो कुछ नहीं है, न यहाँ सोर्स ऑफ इनकम है, न यहाँ कोई एक्स्ट्रा साधन है।
तो दस साल में आप कुछ हासिल नहीं कर पाए।
यहाँ जो पैसा आ रहा है प्लान का, वो भी नॉन प्लान में चले जा रहा है।
आप, आप, आप दस साल में कुछ हासिल नहीं कर पाए।
मैंने बोला ना, आकर के हम बजट पे रुक जाते हैं। जब तक
बजट पे आपने नौ जिलों का ऐलान किया, खुद हरीश रावत जी का बयान है, एक जिला बनाने के लिए एक हजार रुपए चाहिए। तब आपके पास बजट कहां से आ जाता है जब आप सौ करोड़ रुपए आवंटित कर देते हैं नए जिले बनाने के लिए? और आज आप कह रहे हैं कि गैरसैंण के लिए आपके पास बजट नहीं था।
बीजेपी, बीजेपी तीनों डिजिटल इंडिया की बात की, स्टार्टअप इंडिया की बात की, कितनी बातें की बीजेपी ने, दो करोड़ रोजगार देंगे, क्या हुआ कुछ? आप लास्ट में हमारे गृह मंत्री जी ने कहा कि ये तो सब जुमला था।
हम्म,
जब इतने बड़े बड़े पदों पर बैठे हुए लोग ऐसी भाषा बोलते हैं, तो कांग्रेस ने अगर कोई छोटी बात बोल दी है तो उसका आपने पकड़ लिया कांग्रेस की बात। एक बार जो सरकार में
नहीं, मैं तो, मैं तो
लेकिन कांग्रेस भी क्या जुमले दे रही थी
सात साल से बैठे हुए हैं उनसे भी तो जवाब पूछो जनाब। वो पांच साल, वो पांच साल से गैरसैंण में बैठे हुए हैं डेली।
मतलब राजेंद्र भंडारी जुमला दे रहे थे।
अब उन्होंने ग्रीष्मकालीन राजधानी की घोषणा की, कितने दिन चली ग्रीष्म का?
हम्म,
देर में बैठ के क्या गैरसैंण की ग्रीष्मकालीन राजधानी चलेगी क्या? कौन बैठा हुआ वहां? केवल नाम देने से, एक लाइन का जीवो जारी करने से ग्रीष्मकालीन राजधानी बन गई क्या? अरे भाई, क्यों जनता को गुमराह कर रहे हो भाई? इतना तो सब जानते हैं ना, तुमने केवल लोगों को गुमराह किया है। आज भी अगर वहां पर अस्थायी राजधानी बनेगी तो केवल कांग्रेस बनाएगी, और कांग्रेस ने कहा है कि अगर हमको मौका मिलेगा तो ढाई साल के अंदर हम वहां पर अस्थायी राजधानी बनाएंगे।
राजेंद्र भंडारी पैरोकार रहे गैरसैंण को राजधानी बनाने के।
ढाई साल में,
आपकी सत्ता आएगी तो इस बात की क्या गारंटी कि राजेंद्र भंडारी ये कह रहे हैं कि हम जो है ढाई साल में बनाएंगे, वो दस साल में नहीं बना पाए।
ढाई साल में।
हमारी सत्ता आएगी, कांग्रेस हर साल में गैरसैंण के अंदर राजधानी बनाएगी, ढाई साल के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, और जैसे ही वहां पर बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध हो जाएंगी, गैरसैंण के अंदर अस्थायी राजधानी का निर्माण होगा।
आप, आप वादा कर दीजिए, कैमरा चल रहा है,
ये राजेंद्र भंडारी कह रहा है।
अगर नहीं हुआ तो? नहीं नहीं, राजेंद्र भंडारी कह रहे हैं, लेकिन नहीं हुआ तो?
नहीं नहीं हुआ तो फिर देखेंगे, उस समय परिस्थिति को देखेंगे क्या है। आज से हम पहले कैसे बोल रहे कि क्या करेंगे, परंतु उस समय की हालात परिस्थितियों को देखेंगे कि हमने जो कमिटमेंट किया था हम जनता से सफल नहीं हो पा रहे हैं, फिर निर्णय लेंगे।
क्या राजेंद्र भंडारी ये बोल सकते हैं कि हमारी सत्ता आएगी ढाई साल में, अगर नहीं किया तो राजेंद्र भंडारी वहाँ धरने पर बैठ जाएँगे अपनी सरकार के खिलाफ?
बिल्कुल धरने पे बैठेंगे, बिल्कुल धरने पे बैठेंगे, रिवोल्ट करेंगे, बगावतें करेंगे, आवाज तेज करेंगे, चाहे अपनी सरकार क्यों ना हो, चाहे अपनी ही सरकार क्यों ना हो, पर जो हमारा कमेंट है उसके खिलाफ बिल्कुल बोलेंगे, कोई भी बैठा हो।
हम्म।
परंतु अगर जो कांग्रेस ने बोला है, कांग्रेस ने कमिटमेंट किया है कि ढाई साल सरकार बनने के बाद हम वहां पर अस्थायी राजधानी की घोषणा करेंगे, और कांग्रेस जो बोलती है वो करते है। आज गैरसैंण में जितना तैयार किया किसने किया? बीजेपी ने बनाया, विधानसभा बनाया नहीं, कांग्रेस ने बनाया।
विजय बहुगुणा जी।
विजय बहुगुणा कांग्रेस के नेता थे, विजय बहुगुणा जी कांग्रेस के प्रतीक थे, वो व्यक्ति नहीं थे, वो वो कांग्रेस के एक प्रतीक थे।
तो फिर आपदा घोटाले में फिर उनका नाम आया, स्कूटर के नंबर गिनवाए।
कांग्रेस ने उनको बनाया था। अच्छा नहीं तो, तो बीजेपी ने उस समय कहा था कि स्कूटर में इतना पेट्रोल जा रहा है, भ्रष्टाचार में डूबे हुआ, आज उनके साथ बैठे हुए क्या गंगा नहा गई क्या?
हम्म।
हो गए सारे भ्रष्टाचार समाप्त हो गए क्या? बीजेपी पूछे ना अपने नेता से कि भाई जो स्कूटर में तेल पड़ा था, कांग्रेस में तो आप भ्रष्टाचारी थे, यहां आकर के ईमानदार कैसे हो गए?
हम्म।
पहले बीजेपी पूछे ना। कांग्रेस में रहे तो भ्रष्टाचारी और बीजेपी में जाए तो गंगा नहा गए, ईमानदार की भी एक पराकाष्ठा हो गई। तो ये तो पैमाना ठीक नहीं ना।
अच्छा, यशपाल आर्य पे भी आप लोगों ने कहा था कि एनएच घोटाले में उनका हाथ है, अब क्या वो साफ हो गए हैं आपके यहाँ के?
नहीं नहीं तो एनएस घोटाले में था तो बीजेपी की सरकार थी, तो क्यों नहीं जांच की? जेल डालते ना। जांच कौन करेगा? जो सरकार,
घोटाला हुआ था,
नहीं, अब तो अब आप
जांच वो करेगा जो सरकार में बैठा हुआ है, केंद्र में उनकी, राज्य में उनकी, पांच साल से उनके सरकार के मिनिस्टर हैं, अगर उनके अंदर कोई करप्शन का आरोप था तो क्यों नहीं उन्होंने जांच करी है?
आप करेंगे एनएच घोटाले की जांच?
कांग्रेस करेगी जांच? क्या जो सरकार में बैठा हुआ वो क्यों नहीं जांच करता है? किसकी ड्यूटी है? उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। अरे हमने अगर आरोप लगाया तो सरकार तुम्हारी है, जांच करते ना आप, जांच करते। अगर कोई दोषी मिलता है तो दोषी को जो है निश्चित रूप से जो भी गुनाह होता है उसके अनुसार।
एनएच घोटाला हुआ था।
दोषी को अपनी पार्टी में ले लेंगे जिन पे बड़े बड़े आरोप घोटाले के हैं।
देखिए, दोष लगाने से कोई दोषी नहीं हो जाता है, दो दोष लगाने से कोई दोषी नहीं हो जाता है।
नहीं, आप ही की पार्टी ने लगाया आरोप,
दोष आरोप सिद्ध हो तब तो दोषी माना जाएगा। दोष तो मेरे ऊपर भी है, क्या मैं दोषी हो गया क्या?
हम्म।
एक बार दोष सिद्ध हो जाए ना, दोष लगाना ही गुनाह नहीं कहा जा सकता है।
अच्छा।
ये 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 न्यायालय की भाषा है ये।
हम्म। चलिए, वो आरोप थे, राजनीतिक आरोप में वैसे भी सबूतों की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन भंडारी जी एक बात, पुराने दोस्त बुलाते हैं, फोन वोन करते हैं?
बिल्कुल बुलाते हैं, बैठते हैं, अच्छी खासी बातें होती है।
हम्म।
जब सदन के अंदर अंदर या बाहर जाते हैं वो अपनी पार्टी की बात करते हैं, हम अपनी पार्टी की बात करते हैं। ये तो सिद्धांतों की लड़ाई है।
कोई आ रहा है क्या? आपके अध्यक्ष जी का मैंने इंटरव्यू लिया तो सुभाष क्या कह रहे थे? वो कह रहे थे कि दो दर्जन विधायक हमारे संपर्क में हैं।
संपर्क में है।
यह हकीकत है क्या?
अब ये तो अध्यक्ष जी से अगर बात हुई होगी तो हो सकता है। अब ये वो अध्यक्ष जी ही जवाब दे सकते हैं। अध्यक्ष
नहीं तो आप लोग फिर हवा में तीर छोड़ रहे हैं। यशपाल आर्य के अलावा कौन आया?
कांग्रेस कभी हवा में तीर नहीं छोड़ती है। आप जरा आचार संहिता लगने दीजिएगा और आचार संहिता के बाद बीजेपी में कितना बड़ा रिवोल्ट होगा, कितनी बड़ी बगावत होगी, ये पूरा UTTARAKHAND देखेगा। ये हम नहीं देखेंगे, पूरा UTTARAKHAND देखेगा। आप देख लीजिएगा।
कौन आ रहा है?
अब नाम क्या लें, आप देख लीजिएगा कितनी बड़ी बगावतें होती है, आप खुद देख लीजिएगा। अभी तो सत्ता है,
पुराने साथी आ रहे हैं?
पुरानी पुरानी टीम वापस कर दी है क्या?
हर आदमी सत्ता से चिपका रहना चाहता है, हर आदमी मलाई खाना चाहता है, सत्ता पे बैठे हुए सत्ता जिस दिन चले जाएगी फिर देखना अपना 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 घर ढूंढेंगे सब लोग, जाएंगे जिसकी सरकार में, पुराने भी आएंगे नए भी आएंगे, आएंगे सरकार में आना है, सरकार कांग्रेस की बननी सबको मालूम है।
कौन? पुर, पुराने आ रहे हम्म।
ये चाहे आप एग्जिट पोल ले लीजिएगा, चाहे प्रेस का ले लीजिएगा, चाहे अधिकारी ले लीजिएगा और चाहे जनता ले लीजिएगा, कहीं भी पूछ लीजिएगा, बदलाव है।
नहीं, पुराने कौन कौन पुराने कौन कौन आ रहे हैं?
नहीं, मैं नाम कैसे बता दूं कौन कौन आ रहे हैं, परंतु ये ये बिल्कुल कंफर्म है, बीजेपी के अंदर बहुत बड़ी बगावत होने वाली है।
आ रहे हैं, ये कंफर्म है।
बीजेपी अपनी पार्टी को नहीं बचा पाएगी, ये मैं आज आपको बता रहा हूं, बिल्कुल नहीं बचा पाएगी और बहुत बड़े स्तर पर जो है रिवोल्ट होने वाला है।
अच्छा, हरक सिंह रावत कैसे नेता है?
हरक सिंह रावत जी तो बीजेपी को पूछना पड़ेगा कि कैसे नेता है।
नहीं, आपकी राय पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं, पर वो हमारे साथ तो है नहीं, हम कैसे बता दें भाई, वो बीजेपी के नेता है पांच साल से, वो भी बीजेपी से पूछना पड़ेगा।
अच्छा, सुबोध उनियाल जी कैसे नेता हैं? विजय बहुगुणा जी कैसे नेता हैं?
विजय बहुगुणा जी को भी बीजेपी बताएगी जब वो सदन में आकर के आरोप लगा, जब वो जब वो सदन में आकर के आरोप लगाते थे तो ये तो बीजेपी को अच्छी तरह से मालूम है कि मेरा मेरा कौन नेता अच्छा कौन खराब है।
कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन? अच्छा, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन, मैं तो आपके पुराने दोस्तों के नाम ले रहा हूं। कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन,
नहीं, मैंने बोला ना, हम किसी के व्यक्तिगत जीवन पे कोई आरोप कटाक्ष कोई इस तरह का नहीं करना चाहते हैं।
अच्छा, सतपाल महाराज कैसे नेता है?
सतपाल महाराज कैसे नेता है, पहले तो सुना था धार्मिक नेता है, अभी तो पॉलिटिक्स में भी जुम्मे जुम्मे आए हुए हैं, तो अब कैसे होंगे ये तो बीजेपी ही पता है। हमारे यहाँ तो मंत्री रहे नहीं, वो हमारे यहाँ स्टेट में उन्होंने कभी मिनिस्ट्री ली नहीं, ना विधायक बने हैं, वहीं जा करके वो मंत्री बने हैं, तो ये तो बीजेपी के लोग ज्यादा अच्छी तरह बनाएंगे।
आप देखिए सतपाल महाराज। हम्म, आप चाहेंगे सतपाल महाराज वापस आ जाएं?
मैं क्या चाहिए, तो पहले सतपाल महाराज जी को चाहना है कि वो वापस आएंगे नहीं आएंगे, ये तो ये तो ये तो उनको तय करना है कि उनको क्या करना है कह करके।
आप चाहते हैं कि नहीं?
मेरे चाहने नहीं चाहने से तो कुछ हो नहीं से रहा।
आपकी इच्छा क्या है?
नहीं नहीं, मेरी तो बहुत कुछ इच्छाएं हैं, वो थोड़ी हो जाएंगी। ये तो जिस आदमी ने आना है पहले उसको तय करना है कि उनको आना है कि नहीं आना है। पर पर आप
भंडारी जी, कैमरा कैमरा चल रहा है, आप अपील कर सकते हैं
आप अपील कर दीजिए उनसे।
नहीं, हम अपने नहीं नहीं, महाराज जी का इतना बड़ा व्यक्तित्व है, हम उनको राय देने वाले कौन होते हैं?
महाराज जी से कि आप आना चाहें तो आइए, स्वागत है आपका।
कहाँ राजा भोज, कहाँ मैं एक छोटा सा खिलाड़ी, वो तो उनकी अपनी वो है कि सीमाएं हैं, आप अपना नहीं नहीं, वो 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 बात अलग है।
नहीं, कभी इस खिलाड़ी के दिल में वो भी तो बसते थे।
वो अब वो आज दूसरी पार्टी के नेता हैं, हम दूसरी पार्टी के सेवक हैं, तो बहुत
अब नहीं बसते हैं।
आज नहीं चाहेंगे महाराज जी वापस आ जाएं?
नहीं नहीं, मेरे चाहने से कुछ नहीं होने वाला। महाराज जी बड़े नेता हैं, निर्णय उनको करना है और आना है नहीं।
आएंगे तो कांग्रेस को फायदा होगा,
नहीं नहीं, कांग्रेस के नेता रहे हैं वो पुराने। आज देखिए, मैंने बोला ना, वो कांग्रेस के नेता रहे हैं, कांग्रेस के सिद्धांतों में वो विश्वास करते थे।
फायदा होगा कांग्रेस को इससे।
अगर आना ना आना उनका अपना व्यक्तिगत निर्णय है।
अच्छा ठीक, अब मैं आता हूं आपके विधानसभा क्षेत्र की ओर। आ, इस बार सुभाष कंफर्म है बद्रीनाथ से?
बिल्कुल मांग तो रहा हूँ। अब पार्टी अगर
भंडारी जी मतलब टिकट मांग रहे ये बात गले से नहीं उतरी। भंडारी जी तो हमने पिछले दस सालों से झंडा गाड़ रखा है बद्रीनाथ पे।
देखिए, हमारी पार्टी में हमारी पार्टी में अनुशासन है। नहीं नहीं, झंडा तो जनता का होता है और समय देश काल परिस्थिति के अनुसार जनता निर्णय करती है।
हम्म।
हम अभी भी वहाँ की सेवा कर रहे हैं, सत्ता में न रहते हुए भी वहाँ की सेवा कर रहे हैं। अगर हमारी पार्टी अगर मेरे पर विश्वास करेगी तो निश्चित रूप से।
अच्छा, कांग्रेस से ही लड़ेंगे?
नहीं, आपका क्या विचार है भाई?
नहीं, कांग्रेस से ही लड़ेंगे आप?
मैं कांग्रेस का मैं कांग्रेस का सेवक हूँ तो कांग्रेस से ही लड़ना चाहिए।
नहीं, अफवाहें उड़ रही थी कि अगर टिकट नहीं मिला किंतु परंतु हुआ तो भंडारी जी
कांग्रेस
लोकसभा चुनाव के दौरान भी बातें चल रही थी कि आप बीजेपी में शामिल हो रहे हैं।
अब देखिए, मैं तो मैं तो पिछले पाँच साल से सुन रहा हूँ कि भंडारी जी कांग्रेस भी छोड़ रहे हैं, बीजेपी में जा रहे हैं, वहां कर रहे हैं। अब ये कौन चलाता है, क्या चलाता है, ये कौन लोग हैं, इनके क्या राजनीतिक हित साध रहे हैं इसमें, मुझको ये भी नहीं पता है।
कहीं आप ही के अपने तो नहीं है? आपके अपने तो नहीं है?
राजनीति में ऐसा है कि अ, होते हैं, अपने भी हो सकते हैं, बाहर के भी हो सकते हैं। सत्ता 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 जहां से भी पार्टी टिकट दे।
ये कंफर्म है ना, बद्रीनाथ से ही लड़ेंगे ना?
पार्टी नहीं नहीं, मैंने बोला ना, मैं सेवा कर रहा हूं बद्रीनाथ में।
कहीं और से भी इरादा है क्या आपका?
पार्टी अगर मेरी सेवा में मुझको अगर लड़वाएगी तो हम तैयार हैं, पर निर्णय अंतिम निर्णय पार्टी का है। हम ये नहीं बोल सकते हैं कि मैं यहीं से लड़ूंगा, नहीं देगी तो मैं ये करूंगा।
हम्म।
पार्टी का जो निर्णय होगा, पार्टी से ऊपर कोई नहीं है। जब पार्टी है तब हम भी हैं।
ऐसा मूड लग रहा है परिवार के लिए भी टिकट मांग रहे हैं आप?
नहीं, मैंने तो ऐसा कभी नहीं बोला है, मैंने तो ऐसा कभी नहीं बोला है।
कुछ इरादा है आपका?
नहीं नहीं, ऐसा अभी तक तो ऐसा कोई इरादा है नहीं, अभी तक तो ऐसा मैंने ना सोचा है। बाकी पार्टी जो निर्णय करे, पार्टी में क्या निर्णय होता है कल के दिन, आ, कितनों को लड़ाते हैं, जिताऊ कौन है, टिकाऊ कौन है, कौन कहाँ पर सूट करेगा, ये तो पार्टी में हमारे बड़े लोग बैठे हुए हैं, हमारे नेता लोग बैठे हुए हैं।
हम्म।
एक बड़ा आरोप लगा आपके परिवार से ही, जिला पंचायत उपाध्यक्ष ने बड़ा आरोप लगाया, किस तरीके से देखते हैं उस आरोप को?
हम लोग प्रतिनिधि हैं, प्रतिनिधियों पे आए दिन आरोप लगते रहते हैं,
लेकिन वो आपके खास साथी थे।
सभी खासी होते हैं। मैंने
उन्होंने ऐसा आरोप क्यों लगाया फिर?
अब वो वही बता सकते हैं क्यों लगाया, परंतु हम ये मान के चलते हैं कि नेताओं पे आरोप लगते रहते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें विचलित होने की ज़रूरत नहीं है। नहीं होगा।
जिला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी आपके परिवार के पास है और ये बड़ा इत्तेफाक है कि आसपास विधायक सारे बीजेपी के और फिर भी आपने अध्यक्ष बनवा लिया अपनी पत्नी को, कैसे?
वो जनता का प्यार है। उन्होंने सत्ता पार्टी के रहते हुए भी विपक्ष के रजनी भंडारी को अध्यक्ष बनाया, तो ये तो विपक्ष की मैं कहूँगा कि आ, बहुत बड़ी मेरे ऊपर एक कृपा है।
कल को यही जनता विधायक के रूप में रजनी भंडारी को देखना चाहे तो भंडारी जी तैयार हैं उसके लिए?
नहीं, मुझे क्या तैयार होना है, वो तो वो जनता निर्णय करेगी, मैं उसमें क्या बोल सकता हूँ। हर व्यक्ति को अपना निर्णय करने का अधिकार। रजनी भंडारी दो बार जिला पंचायत की अध्यक्ष रही है, एक बार तो रही नहीं है, दो, ये दूसरा टर्म उनका है। मैं भी पहले जिला पंचायत का अध्यक्ष रहा हूँ।
और मैं यहाँ पे दर्शकों को भी बताना चाहूंगा, क्योंकि आपने कहा कि कुछ भी हो सकता है। 2007 का वो लम्हा था और भंडारी जी निर्दलीय चुनाव जीते, चुनाव जीते और उस दौर में जीते जब उन्होंने इतनी मेहनत की कि वो बिस्तर पर लेटे लेटे चुनाव जीते थे, क्योंकि कमर में इनकी प्रॉब्लम थी उस वक्त। और भंडारी जी का सबसे पहला इंटरव्यू मैंने ही लिया था
सर चावला साहब ने।
और उसके बाद भंडारी जी मंत्री बने खंडूरी जी की सरकार में। इसलिए वो कह रहे हैं कि ऐसी परिस्थितियों में कुछ भी हो सकता है। आज फिर बता दीजिए भंडारी जी, फिर विधायक बनने की तैयारी है तो मंत्री तो पक्का बनेंगे ना?
ये भी आ, काल के गर्भ में छुपा हुआ है। मंत्री बनेंगे नहीं बनेंगे, विधायक बनेंगे नहीं बनेंगे।
नहीं, मैं तो वो 2007 का इंटरव्यू मुझे याद है, एफआरआई में मैंने आपका इंटरव्यू लिया था और आप बिस्तर इंडिपेंडेंट थे।
मैं तब इंडिपेंडेंट मैं तब इंडिपेंडेंट था और इंडिपेंडेंट अपने आप में सब शक्तिमान होता है। आज मैं एक पार्टी से बना हुआ एक सिपाही हूं, मेरे से ऊपर पार्टी है, तो मैं पार्टी के आगे अपनी राय नहीं दे सकता हूं। मैं मैं अगर इंडिपेंडेंट होता,
तब मेरी, मुझे लगता है उस दिन मेरी खिलाड़ी से बात हो रही थी, आज आप सियासत के खिलाड़ी हो गए हैं।
नहीं, मैं सियासत का खिलाड़ी तो नहीं हूं, पर पार्टी का सेवक हो गया हूं, एक कार्यकर्ता हो गया हूं और कार्यकर्ता होने के नाते मेरी मर्यादा है और मैं उस सीमा से ऊपर नहीं बोल सकता हूँ।
Thank you so much Bhandari ji, आपने वक्त दिया News World India के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बेबाकी से अपनी बात को रखा।
बहुत बहुत धन्यवाद है,
वही आपकी पुरानी मुस्कान हमेशा बनी रहे, ये हमारी शुभकामना है। Thank you so much Bhandari ji.
बहुत बहुत धन्यवाद है, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ राजेंद्र भंडारी, जिन्होंने बेबाक अंदाज से अपनी बात को रखा। तो दो कदम में फिलहाल मेरे सहयोगी सुभाष गौड़ और मुझे दीजिए इजाजत, अगली बार होगी एक नई शख्सियत से मुलाकात। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय UTTARAKHAND.